दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे आटडी, एफडी और मिच्वल फंड में जो SIP किये जाते हैं इन तीनों चीजों के बारे में मतलब इन तीनों जगों पे निवेश करने में सबसे ज़्यादा प्रोफीटेवल जगा कोई सी रहेगी आपके लिए कहां पर निवेश करना जादा बेहतर हो सकता है आपके लिए एफडी के बात इस वीडियो में जादा हम नहीं करेंगे क्योंके वो भी मैं आपको आगे बता दूँगा कि क्यों मैं इस वीडियो में एफडी के बात जादा तर नहीं करने वाला हूँ में हम बात करने वाले हैं RD और mutual fund की SIP के बारे में कि इन दोनों जगों में से और थोड़ी सी बात हम FD के बारे में करेंगे कि मतलब सबसे बेटर जगा कौन सी रहेगी तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं लेकिन उसे पहले चोटा सा रिक्वेस्ट दोस्तों चाइनल पर फर्स्ट टाइम विजीट कर रहे हैं या सब्सक्राइब नहीं किया है तो चाइनल को सब्सक्राइब कर लीजी इसी तरह की इंट्रेस्टिंग वीडियो देखने के लिए अब हम आड़ी के बात करते हैं सबसे पहले आड़ी अकाउंट में क्या होता है दोस्तों कि वहाँ पर आपको थोड़े थोड़े अमाउंट जो है हर महीने में मतलब एक फिक्स टाइम पे फिक्स डेट में आपको एक फिक्स किया करता है हर वो हम लोगों से ले जाता है दो-दो सो रूपय और वो जमा कप करता है महीने के लास्ट में वो जमा कर देता है तो आब इसमें इंट्रेस्ट रेट की अगर हम बात करें वहाँ पर 10% गारा परसेंट इस तरीके से ब्याज़दर की बात की गई है अब मिलता कितना है वो भी तीन सालों के लिए जब हमने तीन सालों के लिए आड़ी में हम हर महीने इस तरह निवेश कर रहे हैं थोड़े-ठोड़े अमाउंट करके तो हमें तीन साल के बाद जो रिटर्न मिलने वाला है वो दस परसेंट 11-12 परसेंट ऐसा कुछ परसेंटेज में हमें भी आज मिलने वाला है दोस्तों यहां पर क्या होता है कि आप अपने amount को time period complete करने से पहले नहीं निकाल सकते हैं चाहे emergency के time में भी हो मान का चलिए आड़ी account आपका तीन साल के लिए है पांस साल के लिए है तो एक time period fix है कि तीन साल आपको जमा करना ही है पैसे अगर आप बीच में किसी महीने में अगर पैसे नहीं है और आप जमा नहीं करते हैं तो उस पर आपको fine भी देना पड़ता है और दूसरी बात अगर बीच में आपको पैसे की जरूरत हो करते हैं कभी कभी तो आप अपने पैसे को नहीं निकाल सकते हैं अपने पैसे को आप विद्रॉल करने के लिए आपके पास पूरा समय पूरा time period complete करना पड़ेगा मतलब क्या है कि तीन साल के लिए अगर आपने आड़ी किया है तो तीन साल complete होने चाहिए उसके बाद ही आप निकाल सकते हैं पैसे को हाँ यह होता है बहुत सारे मैंक में कि एक साल के बाद उसमें से आपको 50% का लौन देने लगता है उसमें क्या होगा उसमें फाइदे एक चीज़ यह होता है कि ब्यास दर उसका इंटरस्ट रेट बहुत कम होता है मतलब जो लौन आपको मिलता है उसका इंटरस्ट बहुत ही कम रहता है यह एक फाइदे वाली बात होती है लेकिन अगर मुही पर बहुत जादा हो गया आठ परचेंट दस परचेंट इस तरीके से रिटर्न मिलते हैं यह सारे एडवांटेज एडवांटेज है अब हम थोड़ी सी बात कर लेते हैं एफडी के बारे में देखिए एफडी के बारे में मैंने आपको कहा था कि हम जादा बात नहीं करने वाल सारीरी हैं और आपको तो मिलता है तो साथ परसेंट 8 भर से दस पर सेंट मैंब बैंक वाइज अलग अलग तरीके से इंटरेकर अव मैंने में हाल educator गेंगर highly आप आपको दे रहा है तो उसके साथ बहुत सारी शर्टे होती है लेकिन एक चीज़ है कि एफडी आप बाइद वे अगर कोई प्रोब्लम होता है एमेरजेंसी के टाइम में आप एफडी को चाहे तो तोड़ सकते हैं ऐसा कुछ नहीं है अब इंटरस्ट रेट की बात करें तो व वाले नहीं है क्योंकि यहां पर फिक्स डिपोजिट वाली बात है फिक्स्ट अमाउंट वाली बात है जो बहुत सारे लोगों के पास नहीं होता है हम एसाइपी के बात इसलिए कर रहे हैं कि थोड़े-थोड़े पैसे करके आपको जमा करना रहता है और ठीक आड़ी में थोड़े-थोड़े करके जमा रहता है तो हमें में चीज़ देखना यह है कि हम थोड़े-थोड़े अमाउंट आड़ी में भी जमा करते हैं और एसाइपी में भी जमा करते हैं तो प्रोफिटिवल जग कौन सी है अब हम बात करते हैं एसाइपी की देखिए एसाइपी होत पांस सो रुपए की जो है नहीं S.I.P कर रहे कि कंपनी के आप S.I.P के ले रहे हैं अब हर महींचे पांस सो रुपए आपकीअ काउंट से कर जाता है मान कर चलिए इतना तो आपको मान कर चलना चाहिए यह जाह जितने भी बूरी णaken Clash चाहे जितनी भी खराब कमपनी हो आपको अगर ना भी रीटन मिलेगा मिचोल फंड में तो मैं कहता हूँ 12-14% का रीटन तो हर हाल में मिल जाएगा अगर आप निवेश करते हैं तीन साल के लिए या उससे उपर के लिए उससे लाउन टाइम के लिए अगर इतने दिनों के ल तो अगले महीने में हम SIP की पेमेंट कर देंगे तो बहुत सारे कंपरियों के साइप में आपको इस तरह के आप्शन मिल जाएंगे कि अगर उस महीने नहीं है तो आप अगले महीने उसकी पेमेंट कर सकते हैं दूसरी बात इसका एक फाइदय यह भी होता है कि यहां पर ग कैंसल कर सकते हैं और वो अलग बात है कि मतलब आप साइपी को कैंसल करेंगे तो देखें इंट्रस्ट रेट उसका घड़ जाएगा और कभी-कभी किसी-किसी एसाइपी में ऐसा भी रहता है कि एक जलिट लोड अलग से आपको पारता हैं मतलब अगलब टाइम प्रेट से पहले अपनी हजे एसाइपी को आपALLY करते हैं तो आपको एक इक लगा चार्ज होता है उसके बाद कहां पर कैसे पैसे को इन्वेश्ट करना है इसके लिए भी आपको टेंशन नहीं लेना पड़ता है उसके लिए भी आपको आफिस जाने की जरूरत नहीं है टाइम देने की जरूरत नहीं है सीखने की जरूरत नहीं है बस आपने पैसे लगा दिये अब से जादा बेटर आपके लिए हो सकता है आप खुरी भी यह फैसला कर सकते हैं उमीद करता हूं कि वीडियो आपको अच्छी लगी हो वीडियो अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक एंड शेर कर दिए चाइनल को सब्सक्राइब कर लिजे फिर मिलते हैं किसी नेक्स् YA स्थां कि वाचिताओ थाह। सुर्षण ऑादा से नेक्स एंडर शेक्स्न स्थां टू हो अजाक कि वाचित audio